अस्सलाम एवरीवन, इस Sahib from TechnoGenisys and आज एप्पल का एक लाइव इवेंट था जिसमें एप्पल ने अपने डिफरेंट प्रोडक्ट्स को रिलीज़ किया है, जिनमें Apple Watch series 6 है, Apple Watch SE है and iPad Air and iPad eight generation है। अगर मैं आपसे सबसे पहले Apple Watch series 6 की बात करूँ तो उसमें हमें कुछ इंप्रूवमेंट्स देखने को मिली हैं। सबसे पहले हमें उसमें ब्लड ऑक्सीजन सेंसर देखने का मिला है, इसमें हम अब अपने ब्लड में ऑक्सीजन की मिकदार भी Apple Watch series 6 में देख सकते हैं। और उसमें हमें डिस्प्ले जो है वो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जो उसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो 2.5 टाइम्स ज़्यादा ब्राइटर हमें देखने को मिलेगा रोशनी में, यानी कि अगर आप रोशनी में धूप वगैरह में हैं तो आपको वॉच को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, उसका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ही अब हमें काफ़ी ब्राइट में देखने को मिलेगा Apple Watch series 6 में। और ऐसे हमें उसमें कुछ एक दो हमें दो न्यू कलर्स देखने को मिले हैं, एक ब्लू कलर और एक रेड कलर, और कुछ न्यू बैंड्स देखने को मिले हैं जो कि सोलो लूप बैंड एप्पल उनको कहता है। उसके बाद जो दूसरी प्रोडक्ट एप्पल ने रिलीज़ की है Apple Watch में वो है Apple Watch S E. Apple Watch S E वैसी ही है जैसे हम आईफोन एस ई कह सकते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस ये है कि आईफोन एस ई का डिज़ाइन पुराना था, लेकिन हमें उसमें इंटरनल्स न्यू देखने को मिले थे, उसमें प्रोसेसर वगैरह। और iPhone S Apple Watch S E का यह है कि Apple Watch SE में हमें डिज़ाइन न्यू देखने को मिला है, लेकिन कुछ फीचर्स और इंटरनल्स हमें पुराने जनरेशन के देखने को मिले हैं। अगर मैं पहले Apple Watch SE की बात करूँ तो इसमें हमें डिस्प्ले बिल्कुल Apple Watch Series 4 जैसा देखने को मिला है, लेकिन इसमें जो चिप यूज़ की गई है वो हमें Apple Watch Series 5 की एस फाइव चिप्स देखने को मिली है। लेकिन स्टिल Apple Watch Series 5 की चिप काफ़ी फास्ट है। लेकिन अगर हम बात करें Apple Watch Series 6 की एस सिक्स चिप की तो वो ट्वेंटी परसेंट फास्टर है as compare to Apple Watch Series 5 की। लेकिन फिर भी Apple Watch Series 5 still काफ़ी हद तक होल्ड उसने किया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है अगर हम बाकी मार्केट में वॉचेस स्मार्ट वॉचेस के साथ उसको कंपेयर करें। लेकिन कुछ डाउन साइज जो सी इसमें हमें और देखने को मिलेंगे, एक तो यह है कि इसमें हमें ई सी जी का फीचर नहीं मिल रहा। तो Apple Watch SE में आपको कोई ई सी जी का फीचर नहीं मिलेगा जो हमें Apple Watch Series 4 में देखने को मिला था। और उसके साथ ही साथ हमें ना हमें इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल रहा है जो कि हमें Apple Watch Series 5 में देखने को मिला था। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो से एप्पल ने Apple Watch SE में से ख़त्म कर दिए हैं, लेकिन उनका फ़ायदा हमें ये मिला है कि इस, इस Apple Watch की प्राइस हमें काफ़ी हद तक थोड़ी देखने को मिली है। तो इसकी प्राइस हमें सिर्फ two hundred two seventy nine dollar देखने को मिली है, जबकि Apple Watch Series 6 की price three hundred ninety nine dollar है। तो अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो तकरीबन वॉच आपको तकरीबन पैंतालीस हज़ार के करीब देखने को मिलेगी, और अगर आप इंडिया में रहते हैं तो ये वॉच आपको तकरीबन तीस हज़ार के राउंड अबाउट देखने को मिल जाएगी। तो ये कुछ प्रोडक्ट्स थी जो जिनके बारे में मैंने आपसे डिस्कस करना था। बाकी एप्पल ने दो आईपैड रिलीज़ किए हैं, iPad Air and iPad eight generation. तो आईपैड एयर जो सा है, आईपैड एयर में हमें कुछ न्यू इंटरनल्स देखने को मिले हैं, जैसा कि ए ट्वेल्व बायोनिक प्रोसेसर जो कि आईफोन टेन एस में यूज़ हुआ था, और जो आईपैड एयर है उसमें हमें न्यू डिज़ाइन देखने को मिला है जो कि बिल्कुल iPad Pro twenty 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 eighteen model जैसा है, और उसका डिज़ाइन हमें बिल्कुल आईपैड प्रो ट्वेंटी एटीन जैसा देखने को मिला है। और उसमें हमें एप्पल पेंसिल की भी सपोर्ट देखने को मिली है जो कि सेकेंड जनरेशन है, लेकिन हमें उसमें फेस आईडी का फीचर नहीं मिला। उसकी जगह एप्पल ने उसके पावर बटन में हमें फिंगरप्रिंट सेंसर का फीचर दे दिया है, जो कि स्टिल काफ़ी हद तक बेटर है, क्योंकि काफ़ी लोग आजकल के कोरोना वायरस के हालात में मास्क यूज़ करते हैं, तो मास्क में फेस आईडी बिल्कुल भी यूज़ नहीं होती, तो उस हालत में टच आईडी काफ़ी हमें फ़ायदा पहुंचा देती है।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।